नमस्कार दोस्तों दोस्तों GeoJourney में आपका स्वागत है। दोस्तों जैसा कि कल हमने बात की थी एंडोजेनेटिक फोर्स की, मतलब पृथ्वी के अंतर्जात बलों की, और पृथ्वी के अंतर्जात बलों के बारे में हम लोगों ने देखा था कि दो तरह के बल होते हैं, एक, एक सडन मूवमेंट होती है, एक अचानक पैदा होने वाले बल होते हैं, और एक कुछ बल होते हैं जो बड़े स्लो मूवमेंट होते हैं। और स्लो मूवमेंट में हम लोगों ने दोस्तों किया था एपिरियोजेनेसिस, मतलब महाद्वीप का निर्माण कैसे होता है, और सेकंड हम लोगों ने देखा था कि पर्वतों का निर्माण कैसे होता है। और आज जो हम लोग बात करेंगे वो एक्सोजेनेटिक फोर्स, जो बाहरी बल है, क्योंकि इंडोजेनेटिक फोर्स तो हम लोग देख चुके हैं, बट अब जो आज बात करेंगे वो एक्सोजेनेटिक फोर्स के बारे में बात करेंगे, और बात करेंगे इस बारे में कि जो एंडोजेनेटिक फोर्स थे, जो आंतरिक बल थे, वो जो असमानताएं लेके आते थे। क्योंकि आपको लोगों को पता है कि जब हम लोगों ने भूकंप और ज्वालामुखी जो एक्सो जो इंडोजेनेटिक सडन फोर्स है, मतलब एकदम होने वाले, कि देखो भूकंप से भी कुछ न कुछ स्थल बनते हैं, और जैसे ज्वालामुखी है, वोल्केनो है, उनसे भी कुछ न कुछ स्थल रूप बनते हैं। और आप लोगों ने देखा था कि टेंशन और कंप्रेशन से पर्वतों का निर्माण होता है, और जो फॉल्ट है, हम लोगों ने क्रैक देखा, फॉल्ट देखा, साइनक्लाइन देखा, एंटीक्लाइन देखा, ये कुछ देखा था। और उसके बाद हम लोगों ने देखा था अपवर्ड और इमरजेंस और सबवर्ड और समरजेंस, इस प्रकार की हम लोगों ने एक्टिविटी देखी थी। आज हम लोग देख रहे हैं एक्सोजेनेटिक, जो ये जैसे कोई पर्वत बन गया या फिर कोई महाद्वीप का निर्माण हुआ या फिर किसी अदर किसी लैंड फॉर्म का निर्माण, जैसे किसी हम लोगों ने देखा था कि एक रिफ्ट वैली, एक हास पर्वत या फिर जिसको भ्रंश पर्वत भी बोलते हैं, इस तरह के लैंड रूप मतलब जो स्थल रूप हैं बनते हैं। बट अब जो एक्सोजेनेटिक फोर्स है, जो पृथ्वी के बाहर लगने वाले बल है, क्योंकि पृथ्वी के आंतरिक बल तो हो, हो ही चुके जिसके कारण असमानताएं आती हैं, जो पृथ्वी के एक्सोजेनेटिक फोर्स बाह्य बल ये कौन से हैं, इनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये है क्या। तो दोस्तों जो पृथ्वी के एक्सोजेनेटिक फोर्स हैं, मतलब जो बाह्य बल है, वो बेसिकली होते क्या है। पृथ्वी के जो बाह्य बल हैं, जो बाह्य बल का मतलब जैसा कि इसके नाम से ही पता है हम लोगों को, एक्सोजेनेटिक, एक्सो मतलब बाहरी, क्या हुआ, एक्सो मतलब बाहरी, एक्सोजेनेसिस फोर्स हो गए वो बल जो पृथ्वी के बाहर सरफेस, जो हमारी क्रस्ट थी, ये जो हमारी क्रस्ट थी, जो पृथ्वी की क्रस्ट थी, उस क्रस्ट के ऊपर जो लैंडफॉर्म बने, जैसे ये पर्वत बना या फिर कोई महाद्वीप का निर्माण हुआ या फिर किसी आ, मतलब किसी डाउन उसका आ, मतलब कोई वैली बनी या फिर कोई आ, पूरी श्रृंखला बनी पर्वतों की, या फिर कोई प्लेटो बना, ये पठार बना, जैसे ये पर्वत बना, और ये कोई घाटी बनी, इन सभी को, इन सभी को दोबारा से एक लेवल पे लेके आना, मतलब दोबारा से इन सभी को एक लेवल पे लेके आना इन बाह्य जात बलों का, का मेन उद्देश्य है। तो ये क्या हुआ है कि बाह्य जात बल, अगर इसकी डेफिनेशन देखा जाए तो बाह्य जात बल वो बल है जो पृथ्वी पर समानता का कार्य करते हैं, मतलब सभी को समान करते हैं। क्यों? क्योंकि इंडोजेनेटिक फोर्स थे वो असमानताएं लेके आते थे और जो एक्सोजेनेटिक फोर्स हैं दोस्तों वो समानता लेके आते हैं। इससे पीछे हम लोग देख चुके हैं दोस्तों, जो पीछे के हम लोग देखा था कि इंडोजेनेटिक फोर्स है, इंडोजेनेटिक फोर्स हमारा कंप्लीट हुआ था, सडन भी हो गया था और स्लो भी हो गया था, ये भी हो चुका है, ये हम लोग पिछले लेक्चर में कर ही चुके हैं और ये भी कर चुके हैं। बट आज जो बात कर रहे हैं हम, हम इसकी बात कर रहे हैं एक्सोजेनेटिक फोर्स। और एक्सोजेनेटिक फोर्स के बारे में मैं आपको बता ही चुका हूं कि एक्सोजेनेटिक फोर्स होता क्या है, बाह्य बल होता क्या है। अब जो बाह्य बल होता क्या है, हम लोगों ने जब एंडोजेनेटिक फोर्स आंतरिक बल के बारे में देखा था कि आंतरिक जो बल हैं वो कैसे उत्पन्न होते हैं, हम लोगों ने उसके बारे में देखा। अब देखते कि जो एक्सोजेनेटिक फोर्स है वो कैसे उत्पन्न होते हैं। तो दोस्तों जो एक्सोजेनेटिक फोर्स है, जो बाह्य बल है, तो जब हम लोगों ने देखा था जो इंडोजेनेटिक आंतरिक बल है उनके लिए ऊर्जा कहां से मिलती थी, पृथ्वी के अंदर से। और ये जो एक्सोजेनेटिक फोर्स है इनको ऊर्जा कहां से मिलती है, क्योंकि हर एक काम के लिए, चाहे वो आदमी करे या फिर कोई पशु पक्षी करे या फिर प्रकृति करे, सभी को ऊर्जा की जरूरत होती है, एनर्जी की जरूरत पड़ती है। और एनर्जी की रिक्वायरमेंट हमारी पृथ्वी के ऊपर जो बाह्य एरिया है, जो क्रस्ट के ऊपर का एरिया है जहां पर हम रह रहे हैं, वहां पर एनर्जी को प्राप्ति, ऊर्जा की प्राप्ति कहां से होती है, सन से, सूर्य से, यहीं से होती है ना, सूर्य से हमें ऊर्जा की प्राप्ति होती है। तो एक्सोजेनेटिक फोर्स, ये सन ही, मतलब ये सूर्य ही इन सभी सरफेस को इक्वल करने का काम करता है। अब ये सोचोगे कि ये कैसे काम करता है, हर एक के दिमाग में आता है कि सूर्य क्या करता है, कैसे करता है ये काम। तो दोस्तों उसी को हम देखेंगे कि सूर्य, सूर्य की जो गर्मी है, गर्मी से क्या बढ़ता है, टेम्परेचर, टेम्परेचर बढ़ता है, इसी से आर्द्रता बढ़ती है, आर्द्रता बढ़ती है ना, बढ़ती है या फिर घटती है, हीट, उष्मा भी कहीं ना कहीं इसी से बनती है, एयर इसी से चलती है, हवा इसी से चलती है ना। और उसके बाद ग्लेशियर, जहां पर ऊर्जा कम होती है वहां पर ग्लेशियर जमते हैं, इसीलिए बनते हैं ना। उसके बाद रेन, बारिश, ये सभी की सभी जो एक्टिविटी है, ये जो सभी की सभी क्रियाएं हैं दोस्तों, ये डायरेक्ट रूप से सूर्य से संबंधित है। अब देखते हैं आज जो एक्सोजेनेटिक फोर्स है, पृथ्वी के जो बाह्य बल है, अब देखो वो कितने तरीके का है। अभी तक हम लोगों ने देखा कि ये क्या है, आप लोगों को पता लगा। अब ये काम कैसे करते हैं ये भी आपको पता लगा, क्योंकि इसके लिए सूर्य की ऊर्जा की जरूरत है और ये उसके बाद इस कुछ एजेंट हैं जो इसके ऊपर इनको इक्वल करने का काम करते हैं। जब हम लोगों ने इससे दो लेक्चर पहले देखा था जियो, जब हम लोगों ने पढ़ा था geomorphic process, उसमें हमने एक टॉपिक पढ़ा था जियोमॉर्फिक एजेंट। वो जियोमॉर्फिक एजेंट कौन से होते हैं, वो क्या है, ground water, running water, glacier, waves, current, winds, ये सभी के सभी हैं वो एजेंट है जो हमें समतल का कार्य, जो हमें किसी स्थल रूप के समतल करने का कार्य करते हैं। दोस्तों आज देखते हैं एक्सोजेनेटिक फोर्स का एक ही पार्ट, Weathering. ये Weathering क्या होता है, अगर देखा जाए तो ये Weathering है क्या, आज इसके बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि पूरे के पूरा अगर टॉपिक कंप्लीट करेंगे, पूरा का पूरा एक्सोजेनेटिक फोर्स करेंगे तो ये बहुत लंबा चैप्टर हो जाएगा, क्योंकि पूरी की पूरी रिसर्च है इनके ऊपर, एक एक टॉपिक पे कई कई बुक लिखी हुई है कि इसी टॉपिक को हम 10 मिनट में भी कर सकते हैं और यही टॉपिक एक दिन में भी पूरा कम रह जाता है। तो हम लोग एक बैलेंस से करेंगे। तो हम लोग आज शुरू करते हैं Weathering. दोस्तों Weathering होती क्या है, सबसे पहले Weathering क्या है। एक्सोजेनेटिक फोर्स का आपको पता लगा कि एक्सोजेनेटिक फोर्स क्या है। एक्सोजेनेटिक मतलब बाह्य बल। दोस्तों जो एक्सोजेनेटिक फोर्स है उसको डेनुडेशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डेनुडेशन। अब ये डेनुडेशन क्या होता है, ये सोचने की बात है, ये एक नया वर्ड है आपके लिए। तो हम देखते हैं कि डेनुडेशन क्या होता है। डेनुडेशन का मतलब होता है अनाच्छादन। क्या होता है? अनाच्छादन मतलब जो सरफेस है उसको ऊपर से हटाना, मतलब जो जैसा है उसके ऊपर से जो परत है उनको हटाना। अब ये परत कैसे हटेगी, ये एक लंबी प्रोसेस है। बस आपको एक बात याद रखनी है, डेनुडेशन क्या होता है, या फिर ये वर्ड आपको मुश्किल लगे डेनुडेशन, तो आप याद रखना कि एक्सोजेनेटिक फोर्स है, पृथ्वी के बाह्य बलों के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। और अब ये जो बाह्य बल हैं जो पृथ्वी के बाहर जो काम करते हैं, जो पृथ्वी को समतल करने का काम करते हैं, उनमें सबसे मेन के उसका पार्टिसिपेशन था, उसके में अंदर सबसे मेन पार्टिसिपेशन था सूर्य का, क्योंकि सूर्य के कारण बाकी जो एजेंट काम करते हैं। अब सूर्य के कारण ही, सौर, सूर्य की ऊर्जा के कारण ही weathering, mass movement, erosion, deposition, ये सभी प्रकार की क्रियाएं और होती हैं। अब ये नए वर्ड हैं जो geography को शुरुआत से देख रहे हैं या जिसके लिए ये लेक्चर नया है, उसके लिए ये चीजें नई। हम भूल जाते हैं कि ये क्या है। हम लोग सिर्फ ये देखते हैं कि Weathering क्या है, mass movement, mass wasting, erosion and deposition are the main exogenetic process. All the exogenetic process are covered under a general term denudation, which means strip of the uncover. अब समझो इस लाइन से कि अनाच्छादन which means strip off और अनकवर, मतलब किसी चीज के ऊपर से पर्दा हटाना अनाच्छादन होता है। क्या होता है? किसी चीज के ऊपर से पर्दा हटाना अनाच्छादन होता है। और पृथ्वी के क्रस्ट से पर्दा उठाना, मतलब पृथ्वी के क्रस्ट के ऊपर से क्या ऐसा हटाया जाए कि जो वास्तविकता है वो हमारे सामने आ जाए। तो ये जो पृथ्वी के ऊपर से पर्दा हटाना है, जो पृथ्वी के ऊपर से कवर को हटाना है, वो एक बहुत लंबी प्रोसेस है। और उस प्रोसेस के अंदर ये कुछ और टर्म्स हैं जिन टर्म्स को आपको समझना जरूरी है। उसके बाद आपको पूरा का पूरा डेनुडेशन आपको समझ आ जाएगा। अगर दोस्तों ये आपको समझ आ जाता है तो आपको जियोमॉर्फो, जो जियोमॉर्फोलॉजी है, भूआकृति विज्ञान है, वो भी आपको अच्छे से समझ आ जाएगी। और दोस्तों जो जियोमॉर्फोलॉजी है वो आपकी geography के अंदर सबसे पहले ही क्यों पढ़ाई जाती है, ये सबसे सोचने का विषय होता है। तो दोस्तों ये इसलिए आपको पढ़ाया जाता है ताकि जो आगे जब हम क्लाइमेटोलॉजी पढ़े, ओशियनग्राफी पढ़े या ह्यूमन geography पढ़े, तो आप लोगों को पता लग सके कि जो हमारे लैंड फॉर्म है, जो हमारी रॉक्स है, जो हमारी सोइल है, हमारे ऊपर उसका किस प्रकार से इंपैक्ट होता है, किस प्रकार से उसका प्रभाव पड़ता है। तो सबसे पहला वर्ड क्या था? Weathering. ये था ना Weathering. सबसे पहले बात करते हैं Weathering की। यही देखा था हम लोगों ने, अगर पीछे भी देखें तो सबसे पहले क्या था? Weathering. आज उसी के बारे में बात करते हैं। Weathering क्या है? Weathering मतलब अपक्षय। Weathering मतलब अपक्षय। Weathering से समझते हैं, इस वर्ड को भूल जाओ हिंदी वाले को, इंग्लिश वाले वर्ड से आपको आसानी से समझ आएगा। Weathering, वेदर मतलब क्या होता है? मौसम। मौसम।
इसे समझते हैं। अब weathering is a static process, weathering is a static process. Static मतलब जो स्थिर है, क्या है? जो स्थिर है, जिसके अंदर मूवमेंट नहीं है। Weathering is the action of element of the weather and the climate over the earth material. यही कुछ बात इसने यहां पर बोल दी। It can be defined as the mechanical disintegration and decomposition of the rock through the action of the various element of the weather and climate. इसको बड़े आसानी से समझते हैं, बड़े आसान तरीके से समझते हैं कि Weathering जो है, अपक्षय जो है, वो दो क्रियाओं के मिलने से बना हुआ है। और वो दो क्रियाएं कौन सी है? एक तो है विघटन, एक तो ये है, और एक अपघटन, मतलब डीकंपोजिशन। इस डीकंपोजिशन को आप साइंस के जो विज्ञान का जो आपका वो है उसके अंदर आप पढ़ चुके हैं। डीकंपोजिशन का मतलब होता है किसी भी चीज का गलना सड़ना। जैसे हम दो जो किस खाद को भी क्या बोलते हैं, हम डीकंपोजर बोलते हैं, बोलते हैं ना। तो डीकंपोजिशन ऐसा ही है कि चट्टानों का गलना सड़ना मतलब डीकंपोजिशन। और डिस्टिंग्रेशन क्या होता है कि जो वायु है, जो तापमान है, जो हीट है और जो एयर है, उसके कारण जो चट्टानें हैं उन चट्टानों का टूटना फूटना या उनका छोटे कणों के अंदर, छोटे जो पार्ट हैं उनके अंदर उनका कन्वर्ट होना। तो क्या हुआ Weathering? Weathering क्या हुआ? Weathering किसका? Weathering is a static process और it, it can be define as the distinction and the decomposition of the rock. मतलब अपक्षय का अर्थ है विघटन और, और विनियोजन का सम्मिलित परिणाम। इसको और अच्छे आसान तरीके से समझते हैं। मतलब अपक्षय का मतलब हो गया यार कि जो चट्टानें हैं हमारी, कोई भी रॉक है, अगर सिंपल वे से मैं बोलूं कि जो हमारी चट्टानें हैं, कोई भी चट्टान है, ये जो हमारी रॉक है, जो कोई भी हमारी रॉक है, इस, इस रॉक का, ये जो रॉक है, इस रॉक का टूट फूट के और दोबारा सिंपल सरफेस में कन्वर्ट होना। समझ आ गया? Weathering is a process, a static process, जहां पर किसी चट्टान का बिल्कुल नामो निशान मिट जाना या उसका उस चट्टान से मिट्टी में कन्वर्ट होना या सोइल में कन्वर्ट होना क्या है? Weathering है। अब क्या है, नेक्स्ट देखते हैं डिस्टिंक्शन। मैंने आपको बताया था कि ये दो चीजों से बनी हुई है ना, डिसइंटीग्रेशन एंड डीकंपोजिशन। अब डीइंटीग्रेशन क्या है? Rock are the loose due to physical activity like temperature, force and water. The process of the losing कोहेंस और द स्ट्रेंथ। हम लोगों ने देखा था कि अपक्षय क्या है, किसी चट्टान का बिल्कुल समाप्त होना या किसी चट्टान का मिट्टी में तब्दील होना, कन्वर्ट होना, यही था। इसमें दो प्रोसेस थी, दो क्रियाएं थी। एक कौन सी क्रिया थी, विघटन था। विघटन किसके कारण होगा, विघटन होगा सूर्य के ताप के कारण, आर्द्रता के कारण, और क्या वो बोलते हैं फोस्ट के या तुषार या पाला या बर्फ के कारण, और किसके कारण, वाटर के कारण, ठीक है। और अगर डिकम्पोजिशन या इसको डी इंटीग्रेशन को अगर आप डिक्शनरी के अंदर देखेंगे तो उसका मतलब the process of losing strength, मतलब किसी भी चट-, किसी भी चीज की ऊर्जा का, किसी भी चीज की शक्ति का कम करना। अब देखो यहाँ पर एक बात और हो जाती है, जो चट्टान थी, कोई रॉक थी, वो हमारी स्ट्रोंग थी, बट वो रॉक जब कन्वर्ट हुई चट्टान के अंदर, जब वो कन्वर्ट हुई मिट्टी के अंदर, तो क्या हुआ, उसकी स्ट्रेंथ तब्दील हो गई, बदल गई किसके अंदर, सॉफ्टनेस के अंदर, क्योंकि जो मिट्टी है वो सॉफ्ट होती है और जो हमारी जो चट्टानें होती हैं वो स्ट्रोंग होती है। नेक्स्ट देखा था हम लोगों ने डिकम्पोजिशन। डिकम्पोजिशन वैसा ही किसी चीज का, जैसे किसी जीव जंतु का सड़ना या गलना, या खाद से आप इसको याद रख सकते हैं, जो खाद है हमारा उससे आप इसको याद रख सकते हैं। जो डिकम्पोजर हैं ये जो गल, जो गलने सड़, जो डिकम्पोजर हमारे देखे होंगे, जो जीव जंतु हैं, जो जीवाणु हैं, जो छोटे छोटे, वो क्या करते हैं कि वो कन्वर्ट होके इसको किसी भी जीव जंतु को मिट्टी में तब्दील कर देते हैं या फिर खाद में तब्दील कर देते हैं या कूड़े कचरे को खाद में तब्दील कर देते हैं। बट यहाँ पे डिकम्पोजिशन का मतलब है कि किसी रोग को छोटे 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 कणों में या फिर मिट्टी में कन्वर्ट कर देना। तो उम्मीद है कि आपको Weathering का मतलब समझ आ गया होगा। अब Weathering को कौन-कौन से जो एलिमेंट है वो प्रभावित करता है। अब Weathering को क्या-क्या चीज इंपैक्ट करती है, वही कोई भी चट्टान है वो लूज कैसे होगी, वो मिट्टी में तब्दील कैसे होगी, ये देखते हैं कि वो कैसे तब्दील होगी। अब which factor effect the Weathering, मतलब कोई भी चट्टान थी वो लूज कैसे होगी, मिट्टी में तब्दील कैसे होगी। वेजिटेशन, क्लाइमेट, स्लोप और वीकनेस ऑफ द रॉक। कोई भी चट्टान है, अब वो चट्टान क्या मिट्टी में तब की तब तब्दील हो जाती? नहीं, इसकी भी एक प्रोसेस है। तो कुछ जो एलिमेंट है, कुछ जो फैक्टर है वो इस चीज को प्रभावित करते हैं। देखो सबसे पहला है first weakness of the rock. जो रॉक्स, ये कोई चट्टान है, ये कोई चट्टान है, इस चट्टान को और एक ये चट्टान है, एक ये चट्टान है, इस चट्टान को अगर आप तोड़ना शुरू करो, आप देखो कि अगर आप हथौड़े से आपके या हैमर से जब इसको तोड़ना शुरू करोगे तो आप किस चट्टान को पहले तोड़ सकते हैं? जायज सी बात है जिसके अंदर छिद्र है, क्या है जिसके अंदर स्पेस है। क्यों? क्योंकि आप यहां पर इसके वार करोगे, यहां पर वार करोगे ना, यहां पर वार करोगे, इस हैमर से आप कहां पर वार करोगे, इसके इस पॉइंट पे वार करोगे और ये चट्टान दो भागों में टूट जाएगी। टूट जाएगी ना, ऐसे टूट सकती है ये। बट इसके आप वार करोगे कहां पर? आपको अगर यहां पे वार करना है या यहां पे वार करना है, यहां पर वार करना है, यहां पर वार करना, आपको देखना पड़ेगा कि इसका लूज पॉइंट कहां पर है, कहां पर कोई छिद्र है या फिर कहां पर कोई क्रैक है या फिर कहां पर कोई आपको लगता है कि यहां से जो रॉक है वो वीक है। तो आप जो वीक होगा, जो वीकनेस होगी रॉक की, उसी पर वार करोगे ताकि वो टूट जाए। और यही काम वेदर करता है, यही काम मौसम करता है, यही काम जलवायु करती है कि जो चट्टान वीक होती है उसको नष्ट कर देती है, उसको मिट्टी में तब्दील कर देती है। ये काम नेचर, यही काम प्रकृति का है, वही काम मानव ने, आदमी ने उससे सीखा है। एक आपने थ्योरी पढ़ी होगी सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, कि जो मजबूत है वही उसी का राज रहेगा। तो ये किसी की बनाई हुई नहीं है, ये हमारी जो प्रकृति है उसी की देन है। और आप यहां पर देख सकते हैं कि जो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो स्ट्रोंग है वही खड़ा रहेगा, जो वीक है उसको गिरा दिया जाएगा। और आज भी यही है, आप आपके घर में भी देखोगे, आपके फील्ड में भी देखोगे, तो आप देखोगे कि जो वीकनेस, जो वीक लोग थे उनको गिरा दिया जाता है। वो वीक फिजिकली हो सकते हैं, वो मेंटली हो सकते हैं, वो इकोनॉमिकली वीक होते हैं। आज जो वर्तमान जो परिस्थितियां वो ऐसी ही कुछ है। नेक्स्ट देखते हैं nature of slope. Nature of slope, ये नेचर ऑफ स्लोप आपको लगता है कि क्यों प्रभावित कर सकता है कि किसी रॉक के, किसी रॉक के स्ट्रक्चर को या आ, मतलब कोई जो चट्टान है उसको मिट्टी में कोई स्लोप तब्दील कर सकता है, कोई डाल तब्दील कर सकता है? हाँ, उसको देखते हैं वो कैसे तब्दील कर सकता है। इसी चट्टान को देखते हैं हम लोग, इसी चट्टान को देखते हैं और इस चट्टान में क्या है कि एक स्लोप ये खड़ा, एक स्लोप ये खड़ा है, मतलब रॉक फर्स्ट, और ये है सेकंड नंबर रॉक, ठीक है, और ये रॉक नंबर क्या है, थर्ड, ये रॉक नंबर थर्ड। अब देखो कोई भी रॉक है और इन सभी रॉक के ऊपर ये जो सभी चट्टाने हैं इनके ऊपर यहाँ पर कोई छिद्र है या यहाँ पर कोई क्रैक है, यहाँ पर एक क्रैक है, इसके भी यहाँ पर क्रैक है और इसके भी यहाँ पर क्रैक है, क्या है, इसके भी यहाँ पर क्रैक है। तो अब क्या देखोगे, अगर यहाँ पर वार करते हो आप, फर्स्ट रॉक के ऊपर यहाँ पर वार करते हो आप, अगर किसी चट्टान के यहाँ पर वार करते हैं, मतलब ये हमारा वही हैमर हुआ और यहाँ पर आप वार करते हो तो क्या होगा, ये यहाँ से कहाँ पर गिरेगी, यहाँ पर। अब देखो ये कितने ऊंचाई से गिरी, कितने ऊंचाई से गिरी, अप्रोक्सीमेटली 20 मीटर मान लेते हैं, हम लोग मान लेते हैं। और ये भी, ये क्या था, ये टोटल थी इसकी ऊंचाई 20 मीटर, इसकी भी 20 मीटर थी और इसकी भी 20 मीटर थी, ठीक है। तीनों की ऊंचाई क्या थी, 20 मीटर थी। और 20 मीटर में क्या हुआ, यहाँ से हम लोगों ने इसको चट्टान को तोड़ा तो ये 20 मीटर नीचे गिरी, और 20 मीटर जब ये नीचे गिरी, यहाँ पर ये जब नीचे गिरी तो क्या हुआ, ये छोटे-छोटे टुकड़ों के अंदर तब्दील हुई, हुई ना। ये फर्स्ट था। सेकंड, इसी हैमर से हम लोगों ने यहाँ पर वार किया, तो वार किया तो क्या हुआ, इसको ये जो रॉक है वो सपोर्ट दिए हुए हैं, सपोर्ट दिए हुए हैं ना। अब सपोर्ट दिए हुए तो इसको तोड़ेंगे तो क्या होगा, ये यहाँ से थोड़ा सा यहाँ पर आ जाएगी, यहाँ पर आ जाएगी, ज्यादा मैक्सिमम पहली बात तो आएगी नहीं। और हम मान लेते हैं कि ये इस पे ज्यादा हम लोगों ने चोट की तो क्या हुआ, यहाँ पर और गहरा क्रैक आ गया और ये दूर नहीं गई। अब दूर नहीं गई तो यहाँ पर जो सेकंड प्रोसेस थी उसके अंदर क्या हुआ, जो सोयल फॉर्मेशन है, जो चट्टानों का टूटना है वो पॉसिबल नहीं हुआ। थर्ड प्रोसेस क्या है, थर्ड प्रोसेस मतलब यही रॉक है, यहाँ पर किसी हैमर से हम लोगों ने चोट की तो क्या हुआ, ये जो ये जो ये क्रैक था, इस क्रैक से ये जो चट्टान थी वो क्या हुआ, गुरुत्वाकर्षण के कारण यहाँ से लुढ़कती हुई यहाँ तक आ गई, आ गई ना। अब देखो ये यहाँ से यहाँ तक आई तो इसको ये सपोर्ट मिलता रहा, इस सरफेस का सपोर्ट मिलता रहा, तो ये जो टूटने की जो इसको प्रोसेस थी वो इसकी बजाय कम थी। जो जो थर्ड प्रोसेस है, जो फर्स्ट प्रोसेस और जो सेकंड प्रोसेस है, उससे आप देख सकते हैं कि जो खड़ा स्लोप था, जो खड़ा डाल था, वहाँ पर जो चट्टानें थी वो ज्यादा ऊंचाई से गिरने के कारण, गुरुत्वाकर्षण के कारण उनका जो जब वो नीचे गिरी तो वो टूट के मिट्टी में कन्वर्ट हो गई या फिर छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट हो गई।
सेकंड, जो स्लोप कम था, जहाँ पे जहाँ पे स्लोप कम था उस स्लोप पे क्या हुआ, वो थोड़ा सा ही अपनी जगह से खिसकने पाई या सरक सकी, जिसके कारण वहाँ पर जो उसके टूटने की प्रक्रिया थी वो कम हुई। और थर्ड क्या हुआ, जब स्लोप उससे इससे कम था और उससे ज्यादा था तो वो यहाँ पे आई और इसके जो टुकड़े थे वो बड़े बड़े कन्वर्ट हुए। मतलब ये जो बड़ा टुकड़ा था, ये इतना बड़ा टुकड़ा था, ये दो छोटे छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट हो गया। तो आप देख सकते हैं कि नेचर ऑफ स्लोप, स्लोप भी प्रभावित करता है चट्टानों के टूटने में। थर्ड क्या है, क्लाइमेट। क्या क्लाइमेट भी आपको लगता है कि जो क्लाइमेट है वो भी प्रभावित करता है? आपको लगता है कि क्लाइमेट भी प्रभावित करता है? हाँ। अब क्लाइमेट कैसे प्रभावित करता है दोस्तों? अब क्लाइमेट प्रभावित करता है इस कारण से, जैसे भी हम लोग देखेंगे जो जलवायु है, जो जलवायु है वो या तो गर्म होगी या फिर ठंडी होगी, या फिर इनके बीच की हो सकती है, गर्म भी हो सकती है और ठंडी भी हो सकती है। ऐसा ही कुछ है, या तो फिर वो गर्म होगी या ठंडी होगी या फिर उनके बीच की होगी। ये तीन काम है। अब देखो कहीं पर क्या होगा कि जो मौसम है, जैसे मरुस्थल है, डेजर्ट है, डेजर्ट के अंदर गर्मी बहुत हो जाती है, हो जाती है ना। और जब गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, जब गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, जो हमारा डेजर्ट है, जो हमारे रॉक हैं, क्योंकि आपको पता है कि जो मरुस्थल है उसके अंदर भी क्या है, चट्टाने हैं, और उन चट्टाने के ऊपर क्या इंपैक्ट होगा, जो हमारा ये ये हमारी कोई रॉक है, अब इस रॉक के ऊपर इस सूर्य की सीधी गर्मी पड़ेगी तो क्या होगा, इस चट्टान चट्टान के ऊपर, इस रॉक के ऊपर क्या इफेक्ट होगा, ये रॉक गर्मी के कारण फैल जाएगी, फैल जाएगी ना, ये इतनी है तो कुछ टाइम बाद ये इतनी हो जाएगी। और जब वो रात को ठंड होगी, मरुस्थल में आपको पता है कि ठंड हो जाती है, दोबारा से फिर वो इसी जगह पे आ जाएगी, आ जाएगी ना। तो एक बार दिन में ऊपर चलेगी, रात को ठंड होगी, नीचे आ गई, तो क्या हुआ, ऊपर और नीचे जाने के कारण वो जो चट्टान है वो चट्टान लूज हो जाएगी और धीरे धीरे ये चट्टान कन्वर्ट हो जाएगी मिट्टी के अंदर। ये किसमें बताया मैंने आपको, मरुस्थल के अंदर।
आप देखोगे कि जो जहाँ पर मरुस्थल नहीं है, जहाँ पर बर्फ है या जहाँ पर वेजिटेशन है, तो हम देखते हैं हमारे भारत के अंदर वेजिटेशन जहाँ पर है, जहाँ पर आर्द्रता है, आर्द्रता के कारण क्या होगा, आर्द्रता के कारण क्या होगा कि जो चट्टाने हैं उनके अंदर डीकम्पोजिशन, जो हम लोगों ने देखा था कि एक सेकंड प्रोसेस थी ना, सेकंड प्रोसेस डीकम्पोजिशन, अपघटन। अपघटन क्या होगा कि यही कोई रॉक है, इस रॉक में अलग अलग मॉलिक्यूल है, कुछ ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल है, कुछ कार्बन के मॉलिक्यूल है और कुछ आ, मतलब लोहे के मॉलिक्यूल है। इन मॉलिक्यूल के ऊपर आर्द्रता का अलग अलग तरह से प्रभाव होगा और जब ये अलग अलग तरह से प्रभाव होगा दोस्तों, तो इस प्रभाव के कारण ये जो हमारी रॉक है ये लूज हो जाएगी और जब ये लूज हो जाएगी तो ये भी क्या हो जाएगी, कन्वर्ट हो जाएगी, धीरे धीरे मिट्टी में कन्वर्ट हो जाएगी। तो आपने देखा कि Weathering क्लाइमेट भी इंपैक्ट डालता है, स्लोप भी इंपैक्ट डालता है, ये भी इंपैक्ट डालता है। और फोर्थ देखते हैं वेजिटेशन, क्या वेजिटेशन भी इंपैक्ट डालती है? तो दोस्तों हाँ, वेजिटेशन भी इंपैक्ट डालती है। अगर आप किसी पहाड़ी एरिया से हैं तो आप इस बात को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। अगर आप किसी मैदानी एरिया से हैं तो मैं आपको एक एग्जाम्पल बता देता हूं कि आपके घर के नज़दीक, आपके स्कूल, कॉलेज या कोई इंस्टीट्यूट के नज़दीक आप देखेंगे कि जो पीपल का वृक्ष है, जो पीपल का पौधा है और जो बरगद है और जो पीपल है वो हमेशा छतों पर आप देख सकते हो, या फिर जो हमारे जहां से हम जो पानी की निकासी है जहां भी, वहां पर वो अक्सर आपको मिल जाएगा, या फिर हमारी जो पानी के टैंक है, पानी की टंकी है, उसके नज़दीक आप मिल जाएगा। अगर इसको पीपल को या फिर बरगद को आप वहां से उखाड़ेंगे नहीं तो कुछ टाइम वो धीरे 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 उस जो चट, वो जो हमारा स्ट्रक्चर है, वो जो पानी का टैंक है या जो हमारा घर है, या उस घर को धीरे धीरे क्या करेगा, वो अपने अंदर ले लेगा और उसके अंदर क्या हो जाएगी, या तो क्रैक आ जाएंगे या फिर वो थोड़े टाइम बाद गिर जाएगा। ऐसा ही कुछ देखते हैं और देखते हैं उसी प्रकार ये रॉक के अंदर चट्टाने भी आप देखते हैं कि जब यही कोई पीपल का पौधा किसी नजदीक रॉक के पास पैदा हो जाता है या फिर अदर प्रकार की वेजिटेशन रॉक के पास पैदा हो जाती है, उत्पन्न हो जाती है, तो कुछ टाइम बाद उस चट्टान को वो या तो दो भागों में डिवाइड कर देगा या तो वो क्या कर देगा, यहाँ पर अगर कोई पौधा है या तो वो इसको दो भागों में डिवाइड कर देगा, या फिर क्या होगा, जब अगर इसके ऊपर है, इसके ऊपर वो उत्पन्न हुआ है तो क्या करेंगे, इसकी जो जड़ें हैं इसको और अच्छे से पकड़ लेंगी और इसको कवर कर देंगी।
ऐसा ही कुछ हुआ ना। तो दोस्तों वेजिटेशन भी आपके जो Weathering है या जो चट्टाने हैं उनको मिट्टी में तब्दील कर सकती है और उनको प्रभावित करती है। तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने क्या देखा कि Weathering क्या है, फर्स्ट Weathering कैसे होती है, इसकी डेफिनेशन क्या है, ये एक्सोजेनेटिक फोर्स के अंदर इसको पढ़ना जरूरी क्यों है और इसको कौन-कौन से जो फैक्टर हैं वो इम्पैक्ट करते हैं। दोस्तों उम्मीद है कि आपको जो Weathering जो, जो प्रक्रिया है वो आपको समझ आई होगी। नेक्स्ट जो क्लास है, थोड़ी जो हम नेक्स्ट क्लास लेंगे उस क्लास में देखेंगे कि जो Weathering की प्रोसेस है उसके अंदर आगे क्या-क्या होता है। अभी तक हम लोगों ने क्या देखा कि जो, जो दो प्रोसेस थी, ये जो दो प्रोसेस थी अप, अप, डिकम्पोजिशन एंड डिसइंटीग्रेशन, इनके बारे में देखा हम लोगों ने। Weathering की जो मेन प्रोसेस है उसके बारे में देखा, डेनुडेशन के बारे में देखा, एक्सोजेनेटिक फोर्स के बारे में देखा, और आगे जो हम लोग लेक्चर होगा उस लेक्चर के अंदर क्या देखेंगे कि जो ये Weathering की जो प्रोसेस है, ये Weathering की प्रोसेस के अंदर ये जो क्लाइमेट है, ये जो वेजिटेशन है, ये जो नेचर ऑफ स्लोप है, ये, ये जो रॉक है, ये किस प्रकार से, किस प्रकार के स्थल रूपों का, किस प्रकार के लैंड फॉर्म का दोस्तों निर्माण करती है। तब तक आप बने रहिए, तब तक के लिए धन्यवाद। धन्यवाद।